तो कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए कमाल के और मज़ेदार वीडियो के अंदर। दोस्तों, आज आप सभी के लिए हम लेके आ गए हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। क्वेश्चन हमसे ये पूछना चाहता है कि भाई कौन से phylum के अंदर जो हमारा cockroach होता है, जिसे आप देखते रहते हो, आपके घरों में घूमता रहता है, आपके किचन में घूमते रहता है, ये cockroach कौन से phylum के अंदर belong करता है? और आप जिस phylum का नाम बताएंगे उस phylum को जस्टिफाई भी करिए कि उसी phylum में क्यों ये belong करता है। तो आइए जानते हैं फटाफट सोल्यूशन इसका कि अगर ये क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आ जाता है तो इसके आंसर में हम क्या कुछ लिख सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए मैं ये बता देता हूँ कि animal classification का जो दो तरीका होता है, ट्रेडिशनल तरीका और मॉडर्न तरीका, उसमें से जो हमारा ट्रेडिशनल तरीका होता है उसमें टोटल दस phylum आते हैं और उस दस phylum के अंदर एक इंपॉर्टेंट phylum है, उसका नाम है phylum arthropoda. तो ये जो cockroach होता है ये भाई cockroach belong करता है phylum arthropoda से। और इतना ही नहीं, ये arthropoda में belong करने के साथ साथ में एंड जो जो कैरेक्टरिस्टिक phylum arthropoda वाले एनिमल दिखाते हैं, शो करते हैं, वही सारी कैरेक्टरिस्टिक यहाँ पे जो हमारा cockroach होता है वो हमें दिखाने वाला है। यही मेन रीज़न है कि यहाँ पे जो cockroach है, cockroach को हम लोग phylum arthropoda के अंदर कंसिडर करते हैं। अब यहाँ पे आपके सामने आपके स्क्रीन पे cockroach का चित्र बन के आ गया है, बहुत ही खूबसूरत सा चित्र बन के आया है। अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाता है तो वहाँ पे आप लोग को cockroach के डायग्राम या चित्र को बनाने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। अगर ये क्वेश्चन आएगा भी आपके एग्जाम में तो ये क्वेश्चन सिर्फ दो मार्क्स के लिए आएगा, और अगर वहाँ पे आप चित्र बनाने चले गए तो वहाँ पे समझ लीजिए आपका आधा पेपर तो ऐसे ही खत्म हो गया, आधा समय, और आपका पेपर छूट जाएगा। इससे अच्छा ये होगा कि आप खाली दो लाइन लिखो, दो लाइन लिख के दो मार्क्स कमाओ और आगे बढ़ जाओ, अगले क्वेश्चन पे ध्यान दो। ये क्वेश्चन पे आप ज़्यादा समय बर्बाद मत करिए, सिर्फ दो लाइन पे फोकस करिए। देखो यार, अब यहाँ पे आप लोग को मैं अगली लाइन बताता हूँ कि आपको वो एग्जाम में क्या लिखने की है। तो जो अगली लाइन है उसमें आप लोग ये लिख सकते हैं कि जो हमारी cockroach होती है, cockroach का जॉइंट अपेंडिक्स होता है। अब जॉइंट अपेंडिक्स का मतलब क्या होता है? जॉइंट अपेंडिक्स का मतलब ये होता है कि जो हमारा cockroach होता है, हमारे cockroach की सारी की सारी बॉडी जो होती है वो एक में सबमर्ज होती है, जुड़ी होती है। अगर हम इंसान की बात करें तो भाई इंसान का जो गर्दन होता है वो थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होता है, मतलब उसकी जो मेन बॉडी पार्ट होती है उसके मेन बॉडी पार्ट से गर्दन थोड़ा सा ऊपर होता है। हमारे जो हाथ पाँव होते हैं, हमारे ये हाथ पाँव भी थोड़े हमारे मेन बॉडी पार्ट जो हमारा पेट वगैरह है इनसे थोड़ा दूर दूर होते हैं। मतलब कहें तो ये हमारी बॉडी इस तरीके से ऑर्गेनाइज की गई है कि हम थोड़ा फ्लेक्सिबल तरीके से रह सकें। लेकिन ये जो cockroach होता है, इस वाले cockroach के अंदर इसका सर, मुंडी सब कुछ क्या हो गया है, एक ही में जोड़ दिया गया है, एक ही में मिला दिया गया है। तो इसीलिए इसे हम लोग कहते हैं जॉइंट अपेंडिक्स। एंड साथ ही साथ में यहाँ पे जो हमारा cockroach होता है, हमारे cockroach के पास तीन जोड़ी पाँव होते हैं। तीन जोड़ी पाँव बोले तो तीन दाएं तरफ, तीन बाएं तरफ, और साथ ही साथ में इसके पास दो जोड़ी पंख होते हैं, और जिसकी वजह से आपने देखा होगा कुछ कुछ cockroach ऐसे होते हैं जो उड़ते भी हैं।
बेसिकली जब Cockroach छोटा होता है, मतलब बेबी के फॉर्म में होता है, छोटा बच्चा होता है, तब Cockroach नहीं उड़ पाता है। क्यों? क्योंकि उस समय पे Cockroach के जो विंग्स होते हैं वो ओपन नहीं हुए होते हैं। लेकिन जैसे जैसे हमारे Cockroach सयान होता है, बड़ा होता है, मोटा होता है, वैसे वैसे इसके जो विंग्स होते हैं ये खुल जाते हैं और ये बड़े हो जाते हैं। और वो कहते हैं ना, जब बच्चे बड़े हो जाते हैं उनके पर आ जाते हैं, वैसे ये जो Cockroach है, ये Cockroach जब बड़ा हो जाता है तो इसके पर आ जाते हैं और ये सारा उड़ना शुरू कर देता है और ये कहीं भी आके बैठना शुरू करता है। तो मेरी बात मानिए, आपको जहाँ भी Cockroach दिखे उसे मार दीजिए, क्योंकि Cockroach जो होता है ये बहुत सारी बीमारियां पैदा करता है। वो सब बात की बात है, लेकिन आपको अभी आंसर के बारे में समझना है तो फिलहाल यहाँ पे Cockroach के थोड़ा आंसर के बारे में समझते हैं कि क्या Cockroach की खासियत में हमें क्या लिखने का है। ये जो हमारा Cockroach होता है, Cockroach की कुछ और कैरेक्टरिस्टिक को समझते हैं। भाई यहाँ पे जो Cockroach होता है, Cockroach हमारा ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है। अब ये ट्रिप्लोब्लास्टिक क्या होता है? ट्रिप्लोब्लास्टिक हम उन जानवरों को कहते हैं, उन एनिमल कहते हैं जिनके पास तीनों जर्म लेयर होते हैं। अब जर्म लेयर क्या होते हैं भाई? हमारे पास टोटल तीन जर्म लेयर होते हैं, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म। तो हमारे Cockroach के पास एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म ये तीनों डर्म पाए जाते हैं, इसीलिए हमारा Cockroach होता है ट्रिप्लोब्लास्टिक। साथ ही साथ में जो हमारा Cockroach होता है इसे हम सिलोमेट कहते हैं। अब सिलोमेट मतलब क्या होता है? सिलोमेट समझिए, उससे पहले आप लोग ये समझिए सीलम मतलब क्या होता है। देखिए भाई, सीलम मतलब होता है कि जब हमारी बॉडी के अंदर खाली जगह होती है, मतलब हमारी बॉडी को अगर हम ऑब्जर्व करते हैं तो हमारी बॉडी के अंदर जो हमारा एलिमेंट्री कनाल है, अगर हम बात करें एलिमेंट्री कनाल की, जो हमारा फूड पाइप है, जो हमारा लीवर वगैरह है, जो हमारा इंटेस्टाइन वगैरह है, इसके बाद जो हमारा बॉडी का वॉल है, हमारे एलिमेंट्री कनाल से लेके हमारे बॉडी वॉल तक एक खाली जगह मौजूद है जिसके अंदर बहुत सारे ऑर्गन डिपॉजिट किए गए हैं, जैसे हमारा हार्ट हो गया, हमारा लंग्स हो गया, तो हमारे बहुत सारे ऑर्गन उसमें डिपॉजिट किए गए हैं। ये जो फ्री स्पेस हमारी बॉडी के ऊपर होता है, ये फ्री स्पेस हमारी बॉडी को फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है। सोचिए अगर आपकी बॉडी पूरी तरीके से कचरे की माफी एकदम ठूसी गई है, भरी गई रहेगी, तो क्या आप फ्लेक्सिबल मूवमेंट दिखा सकते हैं? आप लोग डांस वांस कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए सिलोमेट होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप लोग को नहीं समझा सिलोमेट क्या होता है तो यहाँ पे आई बटन में मैं आपको वीडियो का लिंक दे दूंगा और इसके ऊपर हमने बहुत ही कमाल का वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग वहाँ जाके इसको और अच्छे से समझ सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे अगली प्रॉपर्टी समझते हैं, बायलेटरल सिमेट्री क्या होती है। देखिए बायलेटरल सिमेट्री एक ऐसे प्रकार की सिमेट्री होती है, अगर मैं किसी जानवर को बीचों बीच फाड़ देता हूं तो वो जानवर दो सेम सेम टुकड़े में डिवाइड हो जाएगा। यहाँ पे अगर मैं आपको बीचों बीच चीर देता हूं तो उसके बाद आपके जो दो टुकड़े आएंगे भाई, वो दोनों टुकड़ों में एक हाथ आ जाएगा, एक पाँव आ जाएगा, आधा आपका थोबड़ा आ जाएगा, आधा पेट आ जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि बायलेटरल सिमेट्री एक ऐसे प्रकार की सिमेट्री होती है, अगर मैं किसी ऑर्गेनिज्म को बीचों बीच एक प्लेन से काटता हूं, अगर मैं वाई एक्सिस से काटता हूं तो वहां पे आपके दोनों बराबर बराबर हिस्से कटेंगे। लेकिन वहीं पे अगर मैं आपको पेट से उड़ा देता हूं, जैसे आपने देखा था बाहुबली में वो काटता है, औरत पे हाथ डालने वाले काटते हैं गला, तो कैसे वो काट देता है वहां पे तो उसका गला अलग हो जाता है और पेट वगैरह अलग हो जाता है।
तो वहाँ पे जो दो अलग टुकड़े बनते हैं, क्या वो दोनों टुकड़े सेम सेम होते हैं? नहीं है, दोनों टुकड़े सेम सेम नहीं होते हैं, क्योंकि एक एक बाजू में उसका सर हो जाता है और एक बाजू में उसका पेट वाला पूरा रीजन हो जाता है। तो ऐसी बॉडी जिसको अगर मैं एक एक्सिस से काटूँ तो सेम सेम टुकड़े में कट जाए, और वहीं पर अगर मैं उसी बॉडी को अलग एक्सिस से काटता हूँ तो वो सेम सेम टुकड़े में नहीं डिवाइड होती है। इस प्रकार की सिमेट्री को हम कहते हैं बायलेटरल सिमेट्री। और अगली प्रॉपर्टी Cockroach के अंदर होती है वो है सेगमेंटेड। सेगमेंटेड का मतलब जो हमारा Cockroach होता है ये कई हिस्सों में बटा हुआ होता है। अगर आप Cockroach के चित्र को ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे, घूरेंगे यहाँ पे, तो आप लोग ये पाएंगे कि भाई Cockroach के ऊपर कई लाइनें बनी हुई हैं छोटी-छोटी, और ये लाइनें ही क्या हैं? ये लाइनें हैं सेगमेंट, मतलब छोटे-छोटे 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 सेगमेंट्स में हमारा Cockroach डिवाइड होता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और कुछ और प्रॉपर्टी समझते हैं। ये जो Cockroach होता है, Cockroach का जो exoskeleton होता है ये चिटिनियस होता है। अब आपको पहले बताता हूं मैं यहाँ पे exoskeleton मतलब क्या होता है। एक्सो मतलब होता है बाहरी और स्केलेटन मतलब होता है प्रोटेक्शन। ये जो हमारा Cockroach होता है, Cockroach को बाहर से प्रोटेक्शन भी तो देना पड़ेगा ना, कि बाहर से कोई आके इसको खा ना जाए, कोई इसको मार ना दे, कोई इसको पीट ना दे। तो Cockroach को बाहर से सुरक्षा भी चाहिए। तो Cockroach को बाहर से सुरक्षा देने के लिए इसके ऊपर होता है exoskeleton, मतलब बाहरी कवच होता है, और ये बाहरी कवच चिटिनियस होता है। अब चिटिनियस मतलब क्या होता है? चिटिनियस का मतलब होता है कि जो exoskeleton कड़क कड़क होता है, नरम नहीं होता, कड़क कड़क होता है, इसे हम कहते हैं चिटिनियस। उसके बाद अब यहाँ पे आखिरी पॉइंट बताते हैं आपको कि हमारा Cockroach सांस कैसे लेता है। यहाँ पे जो हमारा Cockroach होता है, भाई Cockroach के पास सांस लेने के लिए ट्रैकिया होता है और ट्रैकिया के द्वारा ही यहाँ पे ये सांस लेता है। अब ट्रैकिया क्या होता है, अगर आप लोग को नहीं मालूम ट्रैकिया क्या होता है तो आप लोग इतना जान लीजिए, हम ह्यूमंस के अंदर भी ट्रैकिया होता है। आपका जो रीजन होता है गले के पीछे जहाँ पे आप तकिया लगा के सोते हैं, उसके जस्ट आगे जो पार्ट होता है उसे हम ट्रैकिया कहते हैं। तो इसलिए यहाँ पे वो जो ट्रैकिया वाला रीजन होता है जो हमारी बॉडी के अंदर होता है, ऐसा ही same to same tracheal region जो होता है हमारे Cockroach के अंदर पाया जाता है, और Cockroach इसी के द्वारा अपना ब्रीदिंग प्रोसेस जो होता है वो कंडक्ट करता है। तो यार कुछ यही चार पांच पॉइंट है जो आपको इस Cockroach के आंसर में लिखना है, और जिससे हमारे जो एग्जामिनर होंगे वो जस्टिफाई कर लेंगे कि आपने आंसर को बहुत ही सही तरीके से लिखा है और आपने आपको बहुत सही सर ने पढ़ाया हुआ है यहाँ पे। एंड नाउ आई होप आप लोग को क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया रहेगा। एंड अगर आप लोग को इस क्वेश्चन का आंसर समझने में जरा भी तकलीफ, जरा भी परेशानी हुई है तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, अपनी राय हमें दे सकते हैं। यार आप किसका टेंशन ले रहे हैं। साथ ही साथ में अगर आप लोग का कोई दोस्त है जिसे नहीं समझ में आ रहा है कोई चीज़ें इस चैप्टर की, तो आप लोग उससे हमारी वीडियो रेफर करिए ना, क्या कर रहे हैं बैठे बैठे। चलिए अब इसके आगे कंटेंट के साथ में हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने मोबाइल का ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए, अपने Cockroach का ध्यान रखिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। As usual thank you for watching. जय हिंद।